नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम Desh Deshantar में। मैं हूं कवीन सचान। लोकसभा में गृह मंत्री ने सोमवार को नागरिकता संशोधन विधेयक पेश किया। लोकसभा में विधेयक को पेश किए जाने के लिए विपक्ष की मांग पर मतदान हुआ और सदन ने बहुमत के साथ इस विधेयक को पेश करने की स्वीकृति दी। नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 का उद्देश्य अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई समुदाय के ऐसे प्रवासियों जिन्होंने अपने देश में धर्म के आधार पर उत्पीड़न अथवा ऐसे उत्पीड़न के भय के कारण भारत में शरण ले रखी है और जिन्होंने 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले वैध यात्रा दस्तावेजों के बिना भारत में प्रवेश किया है अथवा उनके दस्तावेजों की वैधता खत्म हो गई है, को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने की सुविधा का प्रावधान इस बिल में किया गया है। बिल में इनर लाइन परमिट और छठी अनुसूची में शामिल उत्तर पूर्व के राज्यों को इससे अलग रखा गया है। समझेंगे कि नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 क्या कहता है, क्या इसके खास प्रावधान हैं, जरूरत का इससे पहले नागरिकता जो कानून है उसमें कब कब बदलाव हुए, उस वक्त के क्या हालात थे, क्या उसमें नई चीजें जोड़ी गई और इसका इम्पैक्ट क्या है। तीन बेहद खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में हैं। पीके मल्होत्रा साहब हमारे साथ हैं, पूर्व सचिव कानून और मंत्रालय भारत सरकार में आप रहे हैं, सर स्वागत है। सत्यप्रकाश हमारे साथ हैं, विधि संपादक हैं आप द ट्रिब्यून में, और साथ ही साथ चक्षु हमारे साथ हैं जो कि खास तौर पर संसद की जो तमाम बिल या मैं कहूँ कि कानून है उसके बारे में पूरी टीम को हेड करते हैं, रिसर्च टीम है। आप तीनों का स्वागत है। शुरुआत चक्षु मैं आपसे करना चाहूँगा, इस बिल की काफ़ी चर्चा, लेकिन पहले जो है और उसमें क्या नया या क्या अलग इस बिल में रखा गया है?
तो मैंने थोड़ी सी भूमिका बांध दूं कि जो हमारा Citizenship का कानून है वो क्या कहता है। पहली चीज़ हमारा कानून ये कहता है कि आपको भारत के अंदर आने के लिए वैध कागज़ों की ज़रूरत रहती है। अगर आप वैध कागज़ों पर आते हैं और उनकी वैधता के बाद भी आप हमारे देश में रुक जाते हैं तो आपको इलीगल करार दिया जाता है। अगर आप बिना वैध कागज़ों के हमारे देश के अंदर आते हैं तो आपको वैसे ही इलीगल कहा जाता है। और हमारा कानून अब ये कहता है कि अगर आप इलीगल माइग्रेंट हैं, हमारे देश में बिना वैध कागज़ों के आए हैं या you have overstayed अपने कागज़ों का टर्म, तो आपको Citizenship नहीं मिलेगी। ठीक है। अब जो ये हमारा कानून आया है इसमें कुछ बदलाव कर रहा है। तो इस कानून का पहला रूप आया था 2016 में, पिछली लोकसभा में, और वो ये कह रहा था कि जैसे आपने बताया तीन देशों के और छः समुदाय के लोगों को अगर वो इलीगल हैं हमारी कंट्री में एक डेट से पहले, और वो दिसंबर 2014 की डेट थी, अगर उससे पहले वो यहाँ पे आए थे तो उनके ऊपर जो ये बाध्यता थी कि उनको Citizenship नहीं मिलेगी, उस बाध्यता को वो ख़त्म कर रहा था।
इकतीस दिसंबर।
पहली चीज़ ये कर रहा था वो। दूसरी चीज़ वो ये कर रहा था कि उनको जो Citizenship देने की प्रक्रिया है उसको वो थोड़ा सा आसान कर रहा था, क्योंकि आ, हमारी देश में अगर आपको नागरिक बनना होता है तो उसका एक नेचुरलाइजेशन प्रोसेस होता है, उसमें कुछ 11 साल का स्टे का रिक्वायरमेंट होता है कि अप्लाई करने से पहले आप 11 साल देश के अंदर रह चुके हैं, तो वो उसको 6 साल कर रहा था। और तीसरी चीज़ ये कह रहा था कि कुछ लोग जो भारतीय मूल के होते हैं बट भारत के नागरिक नहीं हैं, किसी और देश के नागरिक हैं, उनको एक OCI, overseas citizen of India का स्टेटस दिया जाता है। आ, मोटे तौर पे मैं कहूँ तो वो ये होता है कि उन्हें एक लॉन्ग टर्म वीज़ा मिलता है जिससे वो देश के अंदर आराम से आ जा सकते हैं। अगर OCI citizen, OCI holder अगर किसी कानून का उल्लंघन करते हैं हमारे देश के अंदर, तो 2016 का कानून कह रहा था कि उनका वो OCI का स्टेटस हटाया जा सकता है उनसे। अब जो कानून इस लोकसभा में आया है वो दो तीन चीज़ें बदल रहा है 2016 के कानून से। पहली चीज़ वो जो बदल रहा है वो ये है कि अब ये जो नया कानून आएगा ये सिक्स शेड्यूल एरियाज और नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं जैसा आपने कहा उन पर लागू नहीं होगा, तो वो एक एक्सेप्शन है। दूसरा ये कहा जा रहा है कि जो OCI status revoke होने की बात हो रही थी उसमें अब केंद्र सरकार उन कानूनों की सूची निर्धारित करेगी, नोटिफाई करेगी जिनके उल्लंघन से आपका OCI status हटाया जा सकता है। तो ये मूल तरह से ये दो बड़े चेंजेस हैं 2016 के कानून से। थोड़ी सी इसकी एक लेजिस्लेटिव हिस्ट्री बता दूं। 2015 में कुछ नोटिफिकेशन आई थी जो कि इन तीन देशों और छः समुदायों से डील कर रही थी। उन नोटिफिकेशनों के बाद 2016 में बिल आया। वो बिल एक सेलेक्ट कमेटी को रेफ़र हुआ। सेलेक्ट कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दी, उसमें कुछ डिसेंट नोट्स थे। क्योंकि बिल सिर्फ लोकसभा से पास हुआ था, राज्यसभा से नहीं पास हुआ था, तो वो लैप्स हो गया और अब इस लोकसभा में नए बिल को आज इंट्रोड्यूस किया गया है।
ओके मल्होत्रा सर, सबसे पहले मैं जो आऊँगा नॉर्थ ईस्ट और छठी अनुसूची को लेकर, क्योंकि इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा बातें कही जा रही थी कि इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। क्या इसका इम्पैक्ट पड़ सकता था? हालांकि सरकार ने जो इस नए बिल में जोड़ा है कि इन दोनों को इससे एग्जाम कर दिया है।
देखिए, सरकार के पास जिस तरह के विचार आए, क्योंकि ये चर्चा आज से नहीं 2015 से चल रही है। जैसा कि चक्षु जी ने बताया, 2015 में और 16 में रूल्स में अमेंडमेंट किया गया। वो लोग जो इलीगल तरीके से आए या लीगल डॉक्यूमेंट लेके आए और उनके डॉक्यूमेंट एक्सपायर हो गए और वो रह रहे थे और वो इलीगल इमिग्रेंट ट्रीट किए जा रहे थे, अगर सरकार चाहती तो उनको जेल में डाल सकती थी या डिपोर्ट कर सकती थी। लेकिन ऐसा इसलिए नहीं किया गया कि जो हम तीन देशों की बात कर रहे हैं वहाँ बहुमूल्य जो है वो मुस्लिम लोगों का है और ये छः कम्युनिटी जिनकी हम बात कर रहे हैं ये वहाँ माइनॉरिटी पे हैं। और माइनॉरिटी में वो लोग इसलिए यहाँ आए क्योंकि वहाँ पर रिलीजन के आधार पर उनके साथ में पक्षपात हो रहा था या भेदभाव हो रहा था और उससे बचने के लिए वो यहाँ पर आए थे। हुआ क्या कि नॉर्थ ईस्ट में और इन एरियाज़ में क्योंकि इनका बहुमूल्य है, ज़्यादा है, और नॉर्थ ईस्ट के लिए हमारे संविधान में भी स्पेशल प्रावधान है कि जो वहाँ के ट्राइबल एरियाज़ हैं उनके हितों की रक्षा की जाएगी। तो उनके हितों की रक्षा करने के लिए मैं समझता हूं कि जो डिबेट हुई, जो जो विचार विमर्श हुआ 1916 के बाद, शायद इसलिए 2016 के बिल में जो प्रावधान नहीं रखे गए थे वो 2019 के बिल में उनको डाला गया है। और मेन कारण जो कन्फाइन किया गया है वो तीन जो देशों के कन्फाइन किया गया है, अगर आप अनडिवाइडेड इंडिया की बात करें तो वो हैं, और ये वो एरिया हैं जहां मुस्लिम जो हैं वो मेजॉरिटी में है और ये छह कम्युनिटीज़ जो हैं ये माइनॉरिटी में हैं। और वो लार्ज स्केल जो माइग्रेशन हुआ, अल्टीमेटली हम एक दुनिया का हिस्सा हैं और हमें भी लोगों के ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने का जो है हमारा भी एक ड्यूटी बनती है। शायद उस ड्यूटी को निभाने के लिए सरकार इस तरह का कानून लेकर के आई है। जो एक कारण है इस कानून का जो थोड़ा सा इसके ऊपर विचार हो रहा है या जो अपोजिशन हो रही है कि ये शायद पहली बार हो रहा है कि जब Citizenship एक्ट में जो प्रावधान लाए गए हैं वो रिलीजन के बेसिस पे लाए गए हैं, लेकिन सरकार उसका जस्टिफिकेशन ये दे रही है कि अगर हम रिलीजन के बेसिस पे भी ला रहे हैं because of the persecution of the minority communities in those states हम ये लेकर आ रहे हैं और ये शायद संविधान का आर्टिकल 14 जो है उसका हनन नहीं करता, इस तरह की बात आ रही है। अब ये करता है या नहीं करता वो मैं समझता हूँ समय बताएगा, विचार बताएगा जब हमारे सामने आर्ग्यूमेंट आएंगे। और सरकार के पास अपने पास कानूनी विशेषज्ञ हैं, मैं समझता हूँ बिल को लाने से पहले सरकार ने उन कानूनी विशेषज्ञों की अवश्य सलाह ली होगी और उन कानूनी विशेषज्ञों ने कोई ना कोई कारण या एक्सेप्शन इसके लिए ज़रूर बताए होंगे कि इस तरह के बिल लाया जा सकता है। लेकिन अगर इस तरह की कोई बात आती है तो then उसके लिए जो कोर्ट है वो डिसाइड करेगी।
जी सत प्रकाश जी, क्योंकि एक बड़ा मसला आ रहा था कि जो इनर लाइन परमिट और उस एरिया की बात और ख़ासतौर पर नॉर्थ ईस्ट को जिसको एग्जाम किया गया, मैं थोड़ा सा उस पर समझना चाहूँगा कि वो इसके दायरे में आने से उसका नुकसान क्या था, उसके दायरे से बाहर रहने से वहाँ पर इसका इम्पैक्ट क्या है।
देखिए, नॉर्थ ईस्ट के एरिया जो है वो ट्राइबल, खासकर जो शेड्यूल सिक्स एरिया जिसमें चार स्टेट्स हैं, असम है, मेघालय है, मिजोरम है और त्रिपुरा है, और कुछ और स्टेट्स हैं जिसमें इनर इनर लाइन परमिट लेना पड़ता है आपको। ये वो एरियाज़ हैं जिसमें ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा है और वो पॉपुलेशन ज़्यादा है वहाँ के हिसाब से, लेकिन वो जनरली लैक्स में है, कुछ लाख हैं। और अगर आ, बाहर से जाके लोग वहाँ बसेंगे तो उनकी जो ट्राइबल लैंग्वेज है या कहें कि संस्कृति है या रहन सहन है, उस पर असर पड़ेगा और वो बिल्कुल एक तरह से कहें कि गौण हो जाएगा। और इसलिए उसको बचाने के लिए ये प्रावधान किया गया है जो कि 2016 के इसमें नहीं था। और उसके बाद जिस तरह की चर्चा हुई थी और जिस तरह का विरोध हो रहा था नॉर्थ ईस्ट के कई राज्यों में, उसके बाद सरकार ने इस बात का बहुत एक तरह से कहें बहुत ही संवेदनशील निर्णय लिया है कि उनके जो कंसर्न्स थे उसको एड्रेस किया गया है। लेकिन एक चीज़ मैं आना चाहूँगा जो मल्होत्रा साहब कह रहे थे कि ये इसका आधार रिलीजन है शायद, या पहली बार ऐसा हो रहा है। आ, मेरी नज़र में ये धर्म के आधार पे नहीं किया गया है। धर्म इसका कोई आधार बिल्कुल नहीं है। इसका आधार ये है कि धार्मिक आधार पे किसके साथ भेदभाव किया जा रहा है, कौन धार्मिक रूप से प्रताड़ित हो रहा है, ये इसका आधार है। अगर पाकिस्तान जो कि एक इस्लामिक राष्ट्र है या अफगानिस्तान या बांग्लादेश एक इस्लामिक राष्ट्र है, हम ये नहीं कह सकते हैं कि बांग्लादेश में मुसलमान धार्मिक रूप से प्रताड़ित हैं। बेशक वहाँ पे जो बुद्धिस्ट लोग हैं और जो हिंदू लोग हैं उनके साथ इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। पाकिस्तान में आए दिन इस तरह की घटनाएँ होती हैं जिसमें कि हिंदू लड़कियों को उठा के ले जाते हैं लोग और नाबालिग लड़कियों को, बारह तेरह चौदह साल की लड़कियों के साथ उनका धर्म परिवर्तन करके किसी और के साथ शादी कर दी जाती है, उनके माता पिता बिलखते रहते हैं। और ये चीज़ें आज से नहीं हो रही है, बहुत सालों से हो रही है। हिंदुस्तान एक तरह से कहें कि एक सिविलाइजेशनल स्टेट है। हिंदुस्तान के इतिहास को जिन लोगों ने भी पढ़ा है उनको पता है कि सदियों से हिंदुस्तान दुनिया भर में जिन लोगों को धार्मिक कारणों से प्रताड़ित किया गया है उनको हिंदुस्तान ने शरण दी है, चाहे वो ईरान से आए हुए जो राष्ट्रियंस जो पारसी है हमारे यहाँ, या फिर अभी हाल के दिनों में पिछले कुछ दशक में कहें कि या फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में जो तिब्बत से अच्छी खासी संख्या में बुद्धिस्ट शरणार्थी लोग हमारे यहाँ आए हैं, और इसी तरह से एक तरह यहूदी लोगों को भी हमने शरण दी है। तो ये जो परंपरा रही है हिंदुस्तान में धार्मिक रूप से प्रताड़ित लोगों को शरण देने की, एक तरह से कहें कि सिविलाइजेशनल स्टेट का जो अभी वारिस के रूप में जो अभी पॉलिटिकल एंटिटी जो 26 जनवरी 1950 को बनी है, जो पॉलिटिकल स्टेट है इंडिया, वो एक तरह से अगर आर्टिकल वन पर है तो इंडिया that is Bharat, जो सिविलाइजेशनल स्टेट है भारत उसको रिकॉग्नाइज करता है ये पॉलिटिकल स्टेट। तो ये जो सिविलाइजेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है इंडिया को, इंडिया उसको निभा रहा है, मुझे इस बात की खुशी है। एक दूसरा, आ, अगर इसको एक कॉमन सेंसिकल एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करें तो जैसे तिब्बत से इतने सारे लोग आए तो वो एक तरह से धार्मिक रूप से प्रताड़ित थे, तो क्या जो उनको प्रताड़ना देने वाले हैं लोग, जो वहाँ के कम्युनिस्ट लोग हैं, उनमें से अगर कोई यहाँ आ जाता है और एप्लीकेशन देता है कि हमें भी आप Citizenship देंगे, तो क्या उनको भी हम Citizenship देंगे?
नहीं दे सकते। दूसरी चीज़ जो आर्टिकल 14 की बात की जा रही है, जो आर्टिकल 14 में आ, समानता का अधिकार है, उसमें अवसर की समानता और कानून के सामने सबको समान रूप से हम ट्रीट करेंगे। लेकिन आर्टिकल 14 में आ, उसमें आ, कहते हैं कि एक, एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन जो है ना वो अलाउड है। आप चाहें तो लोगों को इस तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आ, उसके लिए एक इंटेलिजिबल डिफरेंशिया चाहिए। आपको किस आधार पर ये क्लासिफिकेशन कर रहे हैं और वो अलग अलग तरह के लोग हैं या एक ही तरह के लोगों को आप क्लासीफाई कर रहे हैं और किस पर्पस के लिए कर रहे हैं। तो वो object sought to be achieved वो क्या है। यहाँ पे जो उद्देश्य क्या है कि धार्मिक रूप से प्रताड़ित लोगों को हम शरण देना चाहते हैं, एक तो धार्मिक रूप से प्रताड़ित लोग कौन हैं? बांग्लादेश के मुसलमान हैं या अफगानिस्तान या पाकिस्तान के मुसलमान हैं या वहाँ के माइनॉरिटीज़ हैं। तो हम धर्म के आधार पे नहीं दे रहे हैं, हम इस आधार पे दे रहे हैं किसी को नागरिकता के लिए जो प्रावधान है उसको एक तरह से रिलैक्स किया गया है। पहले 11 साल था, अब पाँच साल किया गया है, पिछले वाले बिल में छः साल था।
ओके,
तो वो आधार जो है प्रताड़ना है, वो प्रताड़ना जिस किसी का भी है वो वो यहाँ पे एप्लीकेबल आवेदन देने के लिए वो एलिजिबल होता है। एक और मैं उदाहरण देता हूँ, अगर मान लीजिए पाकिस्तान से ही बात हो तो क्या पाकिस्तान में, मैं कह रहा हूँ कि इसलिए पाकिस्तान का उदाहरण देने कि वहाँ सबसे ज़्यादा इस तरह की चीज़ें हो रही। अगर किसी हिंदू परिवार की महिलाओं के साथ बलात्कार होता है या और इस तरह की चीज़, तो क्या जो उनके बलात्कारी होंगे आप उनको भी, अगर मैं हाइपोथेटिकल एग्जांपल दूं, वो भी अगर आवेदन देते हैं तो क्या उनको भी आप उनका भी आवेदन स्वीकार करेंगे? तो इस तरह की चीज़ें, ये आप बिल को पढ़ें तो कहीं भी जो ये छः माइनॉरिटी ग्रुप्स हैं, इनके अलावा जो पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, अफगानिस्तान है, उनके यहाँ एक ख़ास धर्म की चर्चा की गई है, धर्म का नाम तक नहीं लिखा है, चूँकि इसका आधार धर्म नहीं है।
मैं इसको थोड़ा सा और पीछे
और यही चीज़ समझने का है, क्योंकि बार बार अगर यही होता तो श्रीलंका से जो आ, आ, हिंदू लोग, जो तमिल हिंदू लोग प्रताड़ित होकर और किसी कारण से भाग रहे, उनको दिया जा सकता है, उनको नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि श्रीलंका में जो मामला है वो एक तरह से पॉलिटिकल इशू है और श्रीलंका के जो तमिल जो लड़ाई लड़ रहे हैं वो पॉलिटिकल स्ट्रगल है और इसलिए उनको यहाँ इसमें शामिल नहीं किया गया है।
नहीं किया गया है, जिस
ये ये चीज़ बिल्कुल साफ होनी चाहिए। और यही चीज़ मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इसको लेकर भ्रम की स्थिति बनाई जा रही है कि बार बार ये उछालने की कोशिश करिए मुसलमानों को नहीं दे। आप ये भी तो सोचिए कि जिनकी बात आप कर रहे हैं वो कौन है। दूसरी चीज़ में इसके साथ जुड़ी हुई है वो
मैं इसी पर एक पॉइंट पहले चाहूँगा देखने, जिस तरीके से चक्षु मैं देख रहा था कि 1955 में ये आता है, उन्नीस सौ सत्तावन में पहला अमेंडमेंट आता है और अब तक नौ अमेंडमेंट 2015 तक। 2003 में 18 दिसंबर 2003 में कोट कर सकता हूं, जब Rajya Sabha में जो अमेंडमेंट पर चर्चा हो रही थी उस वक्त अगर हम कहें कि मनमोहन सिंह जी ने जो बयान दिया था, जो कि फ्लोर पर ऑन रिकॉर्ड, उसमें उन्होंने जिक्र भी किया था कि हमें माइनॉरिटी का ख़ास ख्याल रखना चाहिए जब भी इन देशों के बारे में हम शरणार्थियों की बात करते हैं। यानी कि इससे पहले भी जब भी अमेंडमेंट हुए हैं तो मैं अगर गलत नहीं हूं तो उसमें माइनॉरिटी ही आधार रहा है।
कभी अगर हम 2016 का बिल देखें और ये 2019 का बिल देखें तो इसमें अगर हम दोनों बिलों के statement of objects and reasons को एक बार पढ़ें तो जो 2016 का statement of object and reason है वो इतना डिटेल में नहीं जाता है कि ये बिल को क्यों लाया गया है। तो जो 2016 का बिल जब सेलेक्ट कमेटी को गया तो सेलेक्ट कमेटी ने ये कहा कि भाई आप ये नहीं बता रहे हैं, आप हाउस के अंदर कह रहे हैं कि भाई इसको लाने की वजह जो है वो शायद ये है कि किसी एक समुदाय का, किसी चार पांच समुदायों का के खिलाफ उनके देशों में दिक्कत आ रही है, वो कि अपना वो रिलीजन नहीं प्रैक्टिस कर पा रहे हैं। तो सरकार का उस वक्त कमेटी में ये जवाब था कि जो हमारे नोटिफिकेशन थे उसके अंदर हमने ये कहा हुआ था और उन नोटिफिकेशनों का हमने जिक्र अपने statement of objects and reasons में किया है। बट अगर आप 2019 का बिल देखें तो उसका जो statement of objects and reason है, उसका जो पैराग्राफ दो है वो काफ़ी डिटेल में जाता है और वो ये भी कहता है कि भाई जो हमारे ये पड़ोसी देश हैं उनका जो संविधान है उनके संविधान में एक धर्म की बात करी गई है, ठीक है, उस धर्म के अलावा जो लोग अपना धर्म वहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे हैं वो लोग उसमें डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हैं और उस बेसिस के हिसाब से उस बिल को यहाँ पे लाया गया है। अब मल्होत्रा साहब ने एक बड़ी अच्छी बात ये कही थी, उन्होंने ये कहा था कि क्या ये संविधान की आर्टिकल्स पे खरा उतरेगा नहीं उतरेगा ये तो शायद बाद की बात है, क्योंकि अगर हम हाउस की प्रोसीडिंग देखें तो हाउस की प्रोसीडिंग में ना स्पीकर ना चेयरमैन वो बिल की संवैधानिकता या पार्लियामेंट की लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस पे उनका कभी ऑर्डर नहीं आता है। जो बिल की लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस है वो हमेशा हाउस के फ्लोर पर तय होती है और जहाँ तक मुझे याद है जब आज हाउस के फ्लोर पर वो तय हुआ तो वो डिवीज़न हुआ तो उसमें जो बिल को लाने का जो पक्ष था वो भारी था और उसके हिसाब से वो इंट्रोड्यूस हो गया। क्या इसका मतलब ये है कि हाउस हर बार सही रहता है? नहीं, कई बार ऐसा भी हुआ है कि हाउस से बिल पास हुआ और उसके बाद उसके कुछ क्लॉजेस को सुप्रीम कोर्ट ने स्वीकार नहीं किया, तो वो बिल वापस हाउस के, वो उन कानूनों को हाउस ने वापस उसमें थोड़ी सी तब्दीली करी, तो ये तो समय ही बताएगा कि ये कितना ठीक है या कितना ठीक नहीं है, बट अभी तक जो इसका बेसिस है वो जैसे सर भी कह रहे थे, वो बेसिस ये है कि एक जो छः समुदाय हैं और जो तीन राष्ट्र हैं उनको देख के ये किया गया है।
रेक्टिफाई किया उनको। राष्ट्र मल्होत्रा सर, क्योंकि मैं बार बार उस नौ जो अमेंडमेंट हुए हैं उस वक्त भी जब कुछ देशों को शामिल किया गया अमेंडमेंट के ज़रिए, कभी बांग्लादेश की बात हुई, कभी किसी कंट्री की बात हुई, और ऑलवेज मैं देखा हूँ कि जो डिबेट उस वक्त सदन में हुई है तब भी यही कहा जा रहा है कि उस देश में रहने वाले माइनॉरिटी की बात, तो फोकस चाहे वो पहले अमेंडमेंट से लेकर हो और नवे तक करीब करीब वही रहा है।
देखिए सत्या जी ने बिल्कुल ठीक कहा, जहाँ तक उन्होंने ये कहा कि क्या माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ जो इन तीन देशों की हम बात कर रहे हैं जहाँ मुस्लिम कम्युनिटी का मेजॉरिटी है, क्या वो हमारे आर्टिकल 14 के लिए एक सेपरेट क्लास ट्रीट किए जा सकते हैं? I think ये एक डिबेट का विषय है और शायद सरकार ने इस पर विचार करने के बाद, क्योंकि ये देखिए ये बिल ऐसा नहीं है कि एकदम से इंट्रोड्यूस हुआ हो, इस पे विचार 2015-2016 से चल रहा है। क्या इनको प्रोटेक्शन देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, या इनके लिए कानून में सुधार होना चाहिए और कुछ रिलैक्स कंडीशन होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। 2015 में भी हमने रूल चेंज किए, 2016 में भी सरकार ने रूल चेंज किए, 2016 में आप 2019 में जनवरी में पिछली लोकसभा के सामने एक कानून भी लेकर आए, उस कानून पर कमेटी में विचार भी हुआ, लोकसभा ने उसको पास भी किया। लेकिन जो विषय इस सब डिस्कशन के दौरान आए उस सब पे सरकार विचार करके एक नया बिल लेके आई, मॉडिफिकेशंस के लेके आई, जो मॉडिफिकेशंस चक्षु जी ने बताए हैं। और मैं समझता हूँ उसमें भी इस बात पर ध्यान किया गया कि क्या ये संविधान के प्रावधानों पे खरा उतरेगा कि नहीं उतरेगा। तो मैं समझता हूँ उस हिसाब से इसको भी एक अपना जो है वो देना एक समय देना चाहिए ताकि इस तरह का अगर बिल पास होता है उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा। एंड माइंड it कि इससे कोई उनके ऊपर वेस्टेड राइट उनको नहीं मिल जाता है Citizenship का। Citizenship के इन लोगों को देने के लिए भी सरकार उसके ऊपर रूल बनाएगी और अगर ये लोग जब अप्लाई करेंगे, it is by this is a citizenship by naturalisation under section six read with schedule three of the Citizenship Act of 1955, जिसमें ये अमेंडमेंट्स लेके आई जा रही हैं। अगर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी फील करेगी कि वो बाकी जितनी रिक्वायरमेंट्स हैं उस शेड्यूल की उसको पूरा करते हैं, प्लस जो उनको रिलैक्सेशन अभी दिया जा रहा है उस रिलैक्सेशन में भी वो फॉलो करते हैं सिर्फ, और फिर उनको संविधान की ओथ भी लेनी पड़ेगी। अगर ये सारी कंप्लायंस होती है तब भी उनकी Citizenship दी जाएगी, Citizenship के अधिकार दिए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि एक बार अगर कानून में संशोधन हो गया तो जितने लोग इलीगल माइग्रेंट हैं वो ऑटोमेटिकली सिटीजन बन जाएंगे।
तो मैं अगर गलत नहीं हूँ तो मल्होत्रा सर, दर्शकों के नज़रिए से जो भी लोग इस कानून, ये अगर संसद पास कर देती है, राष्ट्रपति की मोहर लगेगी, उसके बाद इसमें जो पैरामीटर है उसको फुलफिल करने के बाद आप एलिजिबल होते हैं अप्लाई करने के लिए।
जी।
उसके बाद वो तमाम पैरामीटर लागू होंगे जो कि Citizenship के लिए ज़रूरी हैं, और वो दस्तावेज, वो कागजात, जो भी पैरामीटर हैं।
जी।
सो मोटो नहीं है कि अगर आप ये पास होते हैं, आप शरणार्थी हैं या फिर अवैध प्रवासी हैं और आप सिटीजन बन गए।
मेरा मेरा जो आप कहने का तात्पर्य था वो यही था कि ये ये Citizenship ऑटोमेटिक नहीं है अमेंडमेंट के बाद में, उसके लिए भी हर व्यक्ति को अप्लाई करना पड़ेगा। जो schedule three of the citizenship act और सेक्शन छः के जो प्रावधान है उनकी कंप्लायंस करनी पड़ेगी, और उसके बाद भी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उसकी डिस्क्रिशन है, वो अपनी डिस्क्रिशन को एक्सरसाइज करते हुए अगर उसको लगता है कि ये Citizenship देने के लायक नहीं है तो उस पर्टिकुलर केस में Citizenship ग्रांट नहीं की जाएगी।
नहीं। सत्या जी, एक और जो फैक्टर इसमें है वो है ओसीआई होल्डर्स को लेकर। उसमें भी पिछले से इस बार कुछ बदलाव किए हैं, खासतौर पर नागरिकता रद्द करने को लेकर, क्योंकि इस पर भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा है। क्या असल में मसला है और किस तरीके से जो नागरिकता रद्द करने के लिए जो प्रावधान है वो किस तरीके से इशारा करते हैं, या फिर क्या इसमें ज़्यादा कड़ा किया गया है?
देखिए, ओसीआई कार्ड का जो पूरा सिस्टम है उसमें उनको देने के लिए तो प्रावधान है कि आप ओसीआई कार्ड इशू कर सकते हैं, लेकिन किन परिस्थितियों में इस कार्ड को रद्द किया जा सकता है इसकी चर्चा नहीं है। जैसा कि चक्षु जी ने कहा कि अभी सरकार बाद में बताएगी कि किन किन कानूनों के उल्लंघन के कारण उनके सद, उनको ओसीआई कार्ड लिया जा सकता है। लेकिन जो कुछ चीज़ें जो है उसमें एक तो यह है कि अगर उनका कन्विक्शन हुआ हो और कुछ साल के लिए उनको जेल आ, मिला हो, और यहाँ जो जिन कंडीशंस पे उनको मिला हुआ है उसमें से कुछ कंडीशंस के वायलेशन की बात है। बट किन किन कानूनों का ये जब लॉ बनने के बाद जब रूल्स फ्रेम होंगे उसमें ज़्यादा क्लैरिटी आएंगी। अभी उतनी ज़्यादा क्लैरिटी, कुछ चीज़ें उसमें हैं कि इनको उसके बाद ये वापस लिया जा सकता है, रद्द किया जा सकता है। एक चीज़ जो मल्होत्रा साहब कह रहे थे कि <coughs> ये नेचुरलाइजेशन का जो प्रोसेस है ऑटोमेटिकली नहीं मिलेगा, उसमें अभी जो स्थिति थी उसमें ये था कि जो 31 दिसंबर 2014 के पहले जो लोग भी इन तीन देशों से आए थे माइनॉरिटी कम्युनिटी के, उनके पास अगर कोई वैध डॉक्यूमेंट वैध डॉक्यूमेंट के आधार पर अगर नहीं आए थे या वैध डॉक्यूमेंट के आधार पर आए थे, उसकी समय सीमा समाप्त हो गई है, जो उनको वीज़ा मिला हुआ था उसके बाद ओवर स्टे कर गए हैं, तो उसका नतीजा ये था कि वो Citizenship बाय नेचुरलाइजेशन के लिए अप्लाई करने के अयोग्य हो रहे थे। तो अब इस कानून के बाद ये वो फिर से भारत की नागरिकता के लिए आवेदन देने के योग्य हो जाएंगे। तो ये उनकी अयोग्यता वाली जो स्थिति थी उसको एड्रेस करता है। अब वो आवेदन देंगे और बाकी की जो शर्तें हैं जो नागरिकता कानून के लिए, नागरिकता मिलने के लिए, वो शर्तें अगर वो पूरी करते हों उसके बाद उनको नागरिकता दी जा सकती है। एक चीज़ जो आ, मैं कहना चाह रहा था कि ये सारी चीज़ें जो अभी हम लोग एक तरह से हिंदुस्तान एक तरह से कहें कि जूझ रहा है, वो एक तरह से पार्टीशन की लीगेसी है।
हिंदुस्तान का विभाजन धर्म के आधार पे हुआ। ऐसे लोग थे जिन्होंने कहा कि हम यहाँ पे आ, नहीं रह सकते क्योंकि यहाँ बहुसंख्यक आबादी हिंदुओं की है, और उन्होंने अपने लिए अलग देश की मांग की और सही या गलत जो भी हुआ पार्टीशन हुआ। अब जो लोग वहाँ चले गए हैं और उन्होंने एक ख़ास धर्म को आ, की व्यवस्था की, वो थियोक्रेटिक स्टेट्स हैं, हमारे यहाँ थियोक्रेटिक स्टेट नहीं है। आश्चर्य ये है कि जो लोग आलोचना कर रहे हैं इन प्रावधानों की, वो माइनॉरिटीज़ को जो ये कंसेशंस हम दे रहे हैं नेचुरलाइजेशन के प्रोसेस में, उसकी आलोचना कर रहे हैं, और जो लोग प्रताड़ित हैं उनके आ, आ, लिए, वो उनके लिए जो प्रावधान हो रहा है उसकी आलोचना कर रहे हैं। ये इसको पार्टीशन के कंटिन्यूएशन में देखना चाहिए कि जो चीज़ें कहीं पे कुछ इस तरह की चीज़ें रह गई थी और लोग उस तरफ रह गए हैं थियोक्रेटिक स्टेट में और वहाँ माइनॉरिटी के रूप में उनका जीना दूभर हो गया है, तो उनको हम कैसे एक तरह से मुझे मुझसे कहें तो मैं कहूँ कि एक तरह का ये रेस्क्यू एक्ट है कि चलो भाई उनको निकाल लेते हैं, नहीं तो वो जो आंकड़े हैं, चाहे वो बांग्लादेश हो, अफगानिस्तान हो या पाकिस्तान हो, जो माइनॉरिटीज़ की संख्या जो आज़ादी के समय थी, पार्टीशन के समय थी, और अब में बहुत फ़र्क आया है, उनकी संख्या दिनानुदिन घटती जा रही है और उनके खिलाफ जो अत्याचार है उनके बारे में बहुत तरह की रिपोर्टिंग है जो कि अब अवेलेबल है, पहले उतना ज़्यादा नहीं था, अब टेलीविज़न के कारण और सोशल मीडिया के कारण लोगों को ज़्यादा पता हो रहा है। मेरे हिसाब से ये कदम एक तरह से जो जो हिस्टोरिकल लीगेसी है पार्टीशन की, उसके कारण जो कई तरह की समस्याएं थी उसको एड्रेस करने के लिए की गई है, और दूसरा जो एक सिविलाइजेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है इंडिया की उसके कारण है, जो कि इंडिया एक तरह से कहें कि निभाता रहा है पिछले कई सदियों से।
ओके, बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का हमारे साथ इस अहम चर्चा में शामिल होने के लिए और समझाने के लिए असल में जो नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 है वो क्या है, पहले वाले कानून में क्या कुछ बदलने की तैयारी है, उसके पीछे का मकसद क्या है और उसका असर कहां पर होगा और किन इलाकों को या किन राज्यों को किन वजहों से इससे छूट दी गई है। फिलहाल आज इतना ही, नमस्कार।